हाय एवरीवन, Assalamualaikum, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करूंगी आप लोग के साथ bundi ke laddoo ki recipe. और ये लड्डू हम बनाएंगे बिना झारे के और बिना बूंदी बनाए हुए और बिल्कुल मार्केट वाली हम लड्डू बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे हमें कैसे बनाना है। तो सबसे पहले मैं इसके लिए सीरा बनाऊंगी, यानी चाशनी बनाएंगे एक तार की। तो उसके लिए हमने एक कप चीनी ले लिया है और उसमें हम डाल देंगे आधा कप पानी और इसको हमें मेल्ट कर लेना है। तो जब तक हमारी चीनी मेल्ट हो रही है हम यहाँ पे बेसन को घोल लेते हैं। तो सबसे पहले मैं एक बाउल में डेढ़ कप हम उसी कप से बेसन ले लेंगे और उसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको लम्स फ्री बैटर बना लेंगे। और इसका बैटर का कंसिस्टेंसी जो है हमें जो ब्रेड का पकौड़ा बनाते हैं ना उस तरह का होना चाहिए, बिल्कुल फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में होनी चाहिए। इस तरह से आप देख सकते हैं कि हमारी कंसिस्टेंसी कैसी है, इसी तरह से आपको बनाना है। अब यहाँ पे देखिए हमारी चीनी जो है अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो चीनी में क्रिस्टल ना बने इसके लिए हमें कुछ बूंदें नींबू की इसमें डाल देनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने नींबू का थोड़ा सा हमने इसमें ड्रॉप डाल दिया है और ये बीज चला गया तो इसको हम निकाल लेंगे बाहर और इसमें हम थोड़ा सा food couler डाल लेंगे तो बिल्कुल ये मार्केट वाला कलर आपका आ जाएगा। ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर मार्केट वाला बना रहे हैं तो food couler आपको ज़रूरी है डालना। तो हमारी चीनी की चाशनी जो है तैयार हो चुकी है। अब मैं एक पैन में देसी घी या, या रिफाइंड ऑयल ले लेंगे और उसमें हम बैटर को इस तरह से बेसन वाला जो बैटर है इस तरह से हम फैला देंगे। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में है, चम्मच से डालते ही ये अपने आप इस तरह से फैल जा रहा है। तो इस तरह डालने के बाद हम फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर एक साइड से इसे हल्का सा ब्राउन होने देंगे। जब ये हल्का सा ब्राउन हो जाएगा तो उसके ऊपर जो है ना थोड़े से बबल्स आ जाएंगे और ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से। तो इसको हम दूसरी साइड से पलट कर हम इसी तरह से पका लेंगे ताकि इसका कलर थोड़ा सा और गोल्डन हो जाए दूसरे साइड से भी। और इसको पकाने में बिल्कुल वक्त नहीं लगता है, ये चार से पाँच मिनट में दोनों साइड से पक कर रेडी हो जाता है। तो इसे हमें निकाल लेना है एक डिश में। इसी तरह से हम बाकी का बैटर जो है बनाकर रेडी कर लेंगे और इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और हाँ व्यूअर्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली हर नई recipe का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ये ठंडा हो चुका है तो इसको हम थोड़ा छोटा-छोटा टुकड़ा कर लेंगे और एक ग्राइंडर जार में डालकर इसका हम दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। और ग्राइंड करते वक्त हम रुक रुक कर मिक्सी के जार को चलाएंगे तो ये बिल्कुल पाउडर नहीं बनेगा। इस तरह से आपका मोतीचूर का जो लड्डू होता है ना, बारीक सा दाना जिस तरह से हम झारा से बनाते हैं वैसे ये रेडी हो जाएगा। तो हमें इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। ये रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे चाशनी में डाल देते हैं और चाशनी जो है ना थोड़ी सी गर्म होनी चाहिए। इसको डालकर हमें इसमें मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हम इसमें ना थोड़ा सा magaz ke beez डाल देंगे, जिससे ये हमारी बिल्कुल मार्केट वाली लड्डू लगेगी। तो हमें magaz ke beez डालने से पहले ना थोड़ा सा हम इसमें इलायची के दाने डाल देते हैं, हरी इलायची के 4 से 5, और बीज को हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे ताकि हमारे लड्डू जो है ना ख़राब ना हो और इसमें सौंधापन भी आ जाएगा। और इसे मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे 1 बड़ा चम्मच देसी घी और इसे भी हमें मिक्स कर देना है और मिक्स करके इसे ढक कर रख देना है जब तक कि हमारी चाशनी जो है एब्जॉर्ब ना कर ले। तो 15 से 20 मिनट के लिए इसे हमें ढक कर रख देना है। और 15 से 20 मिनट बाद आप देख सकते हैं हमारी बूंदी वाली जो ये मिक्सचर है ना बिल्कुल अच्छे से सूख चुकी है और ये ड्राई भी हो चुका है। तो अब हम इसके लड्डू बना लेंगे। तो लड्डू बनाने के लिए हमने इस चम्मच से 1 चम्मच लिया है, तो इससे हमारे लड्डू जो है ना एक साइज़ के बनेंगे। इस तरह से आपको लड्डू बना लेनी है। आप देख सकते हैं हमारे इतने से बेसन में ना हमारे इतने सारे लड्डू बनकर रेडी हो चुके हैं। बिल्कुल मार्केट वाला सॉफ्ट सा बूंदी का लड्डू बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही जल्दी से बनकर रेडी हो चुका है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना ना भूलें। और आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए अच्छी अच्छी recipe बनाने का। और इस रक्षाबंधन पर आप bundi ke laddoo ज़रूर बनाएं, क्योंकि कोई भी त्यौहार हो तो लड्डू के बिना तो अधूरी है। तो इस recipe को आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। और आपने अभी तक हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो कर लें, प्रोफाइल लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और हाँ व्यूअर्स, आप एक बार इस recipe को ट्राई ज़रूर करिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही नई नई recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.